नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। रीट शिक्षक भर्ती 2024 के प्री प्लस मेंस एग्जाम को लेकर दोस्तों स्टूडियो में बात करेंगे। प्री के जो आवेदन है, यानी कि जो रीट पात्रता परीक्षा है वो कब होगी और मुख्य परीक्षा कब तक होगी, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं दोस्तों जिनका प्री पहले ही पास हो चुका है, क्योंकि 2022 में प्री हुआ था जुलाई में और 2021 में भी हुआ था दोस्तों, और दोनों ही मान्य हैं, लाइफ टाइम के लिए वैलिड हैं। तो ऐसे में दोस्तों वो छात्र मेंस की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन मेंस भर्ती अभी तक काफ़ी दो साल से उस समय हो चुका है दोस्तों, 2023 में हालाँकि भर्ती आई थी, लेकिन प्री जो हुआ था वो दो साल पहले जुलाई में हुआ था। तो इसके बीच में दो साल में काफ़ी सारे छात्र हैं जिन्होंने डीएलएड किया है या फिर बीएड किया है, वो विद्यार्थी यहाँ पर रीट देंगे, क्योंकि सी टेट जो केंद्रीय पात्रता परीक्षा है दोस्तों वो साल में दो बार आयोजित होती है। सी टेट के फॉर्म भी चल रहे हैं, लेकिन दोस्तों आपको बता दूँ राजस्थान में सी टेट मान्य नहीं है, यानी कि अगर आप सी टेट देते हो तो आप राजस्थान की जो भर्ती है, शिक्षक भर्ती है, उसमें शामिल नहीं हो सकते हो। लेकिन आप यूपी में दोस्तों सी टेट मान्य होता है। तो ऐसे में राजस्थान में रीट पात्रता परीक्षा का इंतज़ार 15 से 16 लाख बेरोजगार बेसब्री से कर रहे हैं, क्योंकि कुछ छात्रों को पहले पास नहीं हो पाया था। तीन लाख से ज़्यादा विद्यार्थी ऐसे थे जिन्होंने रीट पास नहीं कर पाए थे। कुछ विद्यार्थी ऐसे भी थे दोस्तों जिन्होंने बाहरी राज्यों से डीएलएड किया है, बाहरी राज्यों से बीएड किया है, और राजस्थान से भी हर साल डेढ़ लाख छात्र बीएड करते हैं और लगभग पच्चीस से छब्बीस हज़ार विद्यार्थी बीएसटीसी करते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों काफ़ी सारे विद्यार्थी हैं, बाहरी राज्यों से भी आवेदन आते हैं रीट के लिए जो पड़ोसी राज्य हैं। रीट पात्रता परीक्षा को लेकर जो बोर्ड की मीटिंग हुई है उसमें दोस्तों अपडेट आ रही है कि रीट पात्रता परीक्षा के फॉर्म इसी अक्टूबर और नवंबर के मध्य में भरवाए जाएँगे, क्योंकि दोस्तों जनवरी तक एग्जाम को लेकर अपडेट है, दिसंबर जनवरी में पेपर हो सकता है। फॉर्म बनने के और एग्जाम के बीच में एक महीने का समय तैयारी करने के लिए मिलेगा। महिला आरक्षण की बात करें तो दोस्तों जो राजस्थान पुलिस है उसमें कल ऑफिशियली तौर पर 33% का आरक्षण का सरकार की तरफ से नोटिस आ चुका है। हालाँकि डीएलएड को लेकर दोस्तों सिर्फ बयान आया है, अभी इसको लेकर ऑफिशियली कोई अपडेट नहीं आई है। तो ऐसे में दोस्तों अपडेट ये आ रही कि रीट में 50% महिला आरक्षण लागू ना हो, लेकिन फिर भी जब तक सरकार की तरफ से ऑफिशियली अपडेट नहीं आएगी तब तक छात्र लगातार परेशान होंगे रीट को लेकर। देखिए अगर रीट की बात करें दोस्तों तो रीट पात्रता परीक्षा में दो पेपर होते हैं, L one L two. L one विद्यार्थी डीएलएड वाले विद्यार्थियों के लिए होता है जो डीएलएड करते हैं, बी एस टी सी करते हैं, और एल टू लेवल टू का पेपर बी एड वाले विद्यार्थियों के लिए होता है। और जो महिला आरक्षण की घोषणा की गई है वो 50% वो आपकी सिर्फ लेवल फर्स्ट में ही की गई है, यानी कि डीएलएड वाले बेरोजगारों के जो पेपर होगा एल वन का। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई भर्ती होती है, जैसे कि चौंतीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी तो इसमें से आधे आधे पद आप मान के चलिए सत्रह हज़ार पद आएँगे एल वन के लिए और बाकी के सत्रह हज़ार पद चले जाएँगे एल टू बी एड वालों के लिए। तो इसमें जो एल वन है दोस्तों, इसमें आपके पचास परसेंट आरक्षण हो जाएगा, यानी कि सत्रह हज़ार में से पचास परसेंट सीटें लड़कियाँ ले जाएँगी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दोस्तों सीटें कितनी बचेंगी, लगभग साढ़े आठ हज़ार सीटें तो लड़कियाँ ले जाएँगी। उसके बाद दोस्तों इसमें अन्य कैटेगरी हैं, जैसे कि डिवोर्स कैटेगरी है या फिर आपके एक्स सर्विस मैन है, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े चार परसेंट आपका विकलांग कोटा है, तो लड़कों के लिए सीटें नाम मात्र के लिए बचेंगी। और उसमें भी दोस्तों फिर जनरल वाले हो जाएँगे, ओबीसी वाले, एससी एसटी वाले। इसीलिए दोस्तों आरक्षण का विरोध किया जा रहा है और आरक्षण लागू ना हो इसके लिए छात्रों ने ये भी कहा है कि उपचुनाव में नहीं देंगे वोट। ये दोस्तों उपचुनाव आने वाले हैं जनवरी में, तो ऐसे में वोट नहीं देंगे। अगर सरकार पीछे नहीं हटती है, सरकार अपना बिल वापस नहीं लेती है, तो वे सरकार को उपचुनाव में सात सीटों का हार हार का सामना करना पड़ेगा। और इसके लिए उन्होंने कहा है कि ना हम वोट देंगे ना अपने परिजनों को वोट देने देंगे। तो ऐसे में सरकार ने अभी हालाँकि इसको लेकर ऑफिशियली अभी दोस्तों नोटिस जारी नहीं किया है। पुलिस के लिए ऑफिशियली लिखित में नोटिस आ चुका है और भी जो रीट है इसमें सिर्फ घोषणा की गई है, यानी कि लागू नहीं किया है अभी। लेकिन अपडेट है कि लागू भी सरकार कर सकती है, आगामी भर्ती जैसे ही आएगी। इसीलिए छात्रों की मांग है कि इसमें आरक्षण लागू ना हो। पंद्रह से बीस लाख छात्र हैं जो स्कूल व्याख्याता फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और रीट की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि सरकार की तरफ से कहा गया कि पहले रीट का कंडक्ट कराएँगे ताकि नए छात्रों को मौका मिल सके, उसके बाद में मुख्य या ग्रेड थर्ड की परीक्षा होगी, मुख्य परीक्षा, जिससे आपका सिलेक्शन होगा। देखिए पचास परसेंट का वादा किया है सरकार की तरफ से और तैंतीस परसेंट, तीस परसेंट की जगह तैंतीस परसेंट पुलिस फोर्स यानी कि पुलिस में आरक्षण दिया गया महिलाओं के लिए। तो ये तो लागू हो चुका है। अभी पचास परसेंट को लेकर घोषणा की गई है, अगर लिखित में आ जाता है तो आप मान के चलिए कि दोस्तों आगामी जो यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि भजनलाल सरकार ने दो बड़े फैसले लिए हैं और जो अब आगामी भर्तियों में लागू होंगे। अगर आगामी भर्तियों में पचास परसेंट लागू होता है तो यहाँ पर लाखों छात्रों के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी, खासकर दोस्तों लड़कों के लिए, क्योंकि इसमें आरक्षण जो होने की वजह से जो अन्य छात्र हैं उनके लिए कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। काफ़ी सारे छात्र यहाँ पर जो है एग्ज़ाम क्वालिफाइड नहीं कर पाएंगे, कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाएगी, क्योंकि सीटें मुश्किल से चार से पाँच हज़ार सीटें आएंगी सत्रह हज़ार में से, इसीलिए इसका विरोध हो रहा है। अब रीट पात्रता परीक्षा की बात करें दोस्तों तो अपडेट ये आ रही कि रीट पात्रता परीक्षा का जो आयोजन है वो जल्दी हो सकता है दिसंबर जनवरी तक, और अक्टूबर नवंबर के मध्य फॉर्म भरवाए जा सकते हैं दोस्तों। दिसंबर या जनवरी पेपर हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो आपकी रीट पात्रता परीक्षा कराता है वो बिजी हो जाएगा, क्योंकि इसी बोर्ड के द्वारा आपकी दोस्तों जो दसवीं बारहवीं के बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं, जो मार्च अप्रैल होते हैं तो एक महीने पहले से तैयारियाँ होती हैं, प्रैक्टिकल वगैरह होते हैं फरवरी में। इसीलिए जनवरी तक छात्रों की मांग है कि रीट पात्रता परीक्षा का आयोजन करवाया जाए और ताकि छात्र यहाँ पर मुख्य परीक्षा की तैयारी कर सकें। प्रेजेंट में अगर शाला दर्पण पोर्टल के अनुसार देखा जाए, जो शिक्षकों के पद खाली हैं दोस्तों, उसमें सबसे ज़्यादा आपके सेकंड ग्रेड टीचरों के हैं अड़तीस हज़ार पद और थर्ड ग्रेड की बात की जाए तो थर्ड ग्रेड में आपके छप्पन हज़ार पद खाली हैं। जी हाँ दोस्तों, पचपन से छप्पन हज़ार पद थर्ड ग्रेड टीचरों के खाली हैं। तो इसीलिए दोस्तों नई भर्तियाँ होंगी और जल्दी इस भर्ती के संबंध में दोस्तों नोटिस आएगा। और जो छात्र मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बता दूँ, मुख्य परीक्षा आपको अगले वर्ष, जी हाँ दोस्तों, अगले वर्ष ही आयोजित कंडक्ट करवाई जाएगी 2025 में मई जून तक। तो आपके पास अभी काफ़ी समय है और जो छात्र दोनों की तैयारी कर रहे हैं वो दोनों की तैयारी भी कर सकते हैं कंबाइंड, क्योंकि लगभग सिलेबस दोनों का एक जैसा ही है। मुख्य परीक्षा में थोड़ा राजस्थान जी के बढ़ जाता है, ऐड हो जाता है, बाकी रीट पात्रता परीक्षा में इतनी राजस्थान जी के नहीं आती है। नए सिलेबस के हिसाब से स्टडी करें दोस्तों, और जो बदलाव होंगे वो एक तो आपका फ़ोटो में बदलाव होगा, यानी कि जब आप फॉर्म भरोगे दोस्तों उस समय आपको ओटीआर के माध्यम से फॉर्म भरना होगा, लाइव फ़ोटो अपडेट होगा, सिग्नेचर भी आपके दोस्तों यहाँ पर देने होंगे आपको, और लिखित में एक आपसे शपथ पत्र भी दिया लिया जाएगा, हेड राइटिंग का नमूना लिया जाएगा। तो काफ़ी सारे बदलाव जो नई भर्ती में लागू होंगे ताकि इसमें डमी कैंडिडेट ना बैठें और फर्जीवाड़ा ना हो, इसको रोकने के लिए दोस्तों बदलाव भी किए जाएंगे इसमें। और प्री एग्जाम में कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, मुख्य परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग होगी। मुख्य परीक्षा का आयोजन आपका मई जून तक हो पाएगा, क्योंकि इस भर्ती में ही तीन महीने का समय लग जाता है। पेपर होगा, उसके बाद आंसर की आएगी, उसके बाद रिजल्ट आएगा, उसके एक महीने बाद आपके सर्टिफिकेट आएंगे। क्योंकि रीट पास होने के लिए नब्बे अंक लाते लाने होते हैं जनरल कैटेगरी में, बाकी कैटेगरी में बयासी अंक जो लाते हैं उनको ही मुख्य परीक्षा में बैठने का मौका मिलता है डेढ़ सौ में से, और उसके सर्टिफिकेट जारी होते हैं, सर्टिफिकेट के माध्यम से ही आपके फॉर्म भरते हैं मुख्य परीक्षा के। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। रीट की पल पल की अपडेट मिलती रहेगी। कल अपडेट आ रही है कि दोस्तों कैबिनेट की मीटिंग हो सकती है, जिसमें कि रीट पात्रता परीक्षा को लेकर जल्दी निर्णय लिया जा सकता है।